कॉंग्रेस की तैयारी बड़ी चुनौती जीते हुए विधायकों को सरंक्षित करना है इसके लिए भी कॉंग्रेस के पास एक रणनीती है इसी के तहट चुनाओ से पहले और सरकार बनने तक उसके विजेता विधायक एक गुपत स्थान पर रहेंगे और परिणाम घोशित होने के बाद सरकार बनाने का दावा करेंगे हिमाचल में ऐसे बनेगी सरकार पहले सेग्मेंट में चर्चा कर लेते हैं उकार जी मत गर्ना से पहले दिखिए ये लग रहा है कि आम आदमी की तो परिशानिया है ये भी परिशानिया है कि खबरें कहां से लाए है हम जैसे लोगों के लिए दिक्ते हैं ये भी है लेकिन अगर ये कहें कि राजनितिक दल बड़ी शान्ती में बैटे हैं तो ऐसा नहीं है परिशानिया उनकी भी है खासकर कांग्रेस की अगर बात कर रहे हैं हम तो कांग्रेस चुह हम देख रहे हैं लिशले लंबे फरसे जब से लेक्शन हो के हटे हैं वोटिंग हो के हटे है मैजलने घिसक हो शर्ट आईगा तो और किसा आईगा सरकार किसी बनेगाल नहीं हैं पर अगर हम बात कांग्रेस की करें कांग्रेस की सब से बड़ी चिंता तो कहीं तोड़ फोड़ तो नहीं होती है, यह अशंका कॉंग्रेस बार बार उसके लीडर बार उठा रहे हैं, बार बार इस अशंका को व्यक्त कर रहे हैं, तो कॉंग्रेस ने इस अशंका के निवान के लिए, अब एक बड़ी योजना जो, योजना पर आता हूं, योजना बिठाए कई जो जहां पर लगा को कि कुछ ऐसा ना हो जाए, चुनावायोग ने भी कहा कि हाँ ठीड है आप कर सकते हैं हलांकि भाचपा की और से अपतिया जताई गई कि नहीं चीज ऐसा नहीं होगा, लेकिन फिर चुनावायोग ने कहा कि नहीं ऐसा किया जा सकता है, वो स साथ ही साथ कॉंग्रेस ने ये भी कहा कि तोड़ फोर्ड का अगर आप इंडाइक्ट लिए देगा कॉंग्रेस के नेतावन सीधे कहा कि खरीद फ्रोक्त भी हो सकती है, मतलब उनका अपना अनुभव होगा, या कॉंग्रेस को ऐसा लगता होगा, अब इसी को ध्यान में र अनुभव हो सकता है कि चुनाव प्रणाम से पहले और चुनाव प्रणाम के बाद सरकार बन जाने तक उसके जीते हुए विधायक होंगे, तो उनको जो है वो किसी भी विधायक को किसी के भी संपर्क में आने नहीं दिया जाएगा, तो ऐसा बताया जा रहा है कि वे अपन तो परदेश में ही कही गुप जगा पर रखा जायागा या फिर परदेश से बाहर भी रखा जा सकता है, तो सिधा सा संदेश यही सीडी सी, यूजना कांगरिस की रणनीती यही है कि हम अपने विधायकों का किसी के साथ भी हाल फिलाल संपर्क नहीं करने देंगे, चाहे वो चुनाब से पहले की है, या रिजल्ट के बात की बात है, या सरकार बन जाने तक है, तो यह एकी बिसना है, जी मैं दर्शकों को बताओं, जो उंकार जी कह रहे हैं, इसमें चीज यह है कि तोड़ फूर कब होती है, देखिए उससे पहले तो नहीं होगी जब तक इलेक सबी की ओर से, उसमें जो हमें पता चला हूँ हम आपको बताते हैं, इसमें यह है जी कि जीतने के बाद कॉंग्रेस के विधायक जब तक सरकार नहीं बनती है, तब तक उनको थोड़ा निगरानी में रखा जाएगा, ऐसा ली कि उन पे विश्वास नहीं है, लेकिन ऐसा भ तो फिर एक ही तरीका बचता है, जो हम अन्य परदेशों में देखते हैं, हिमाचल में अभी हमने देखा नहीं लेकिन वो तरीका ये के विधायकों को कहीं और दूसरे राज़े में शिफ्ट कर दिया जाए, अब दूसरे राज़े कहां जहां भाजपा है, वहां नहीं ले तो कॉंग्रेस ये माना जा रहा है कि रौजस्थान को रूल आउट करेगी, अब अस्ता 36 गड़ है, अब 36 गड़ ही क्यों, देखिए जो चुनार परेवेक शक्ते भूपेश भागेल सहाब, मुख्या मंतरी, छतिस गड़ के उन्होंने पूरे उनकी देखरेक में हुआ है अगर कॉंग्रेस जीती है, तो उनके सिर पे बड़ा आसा सहरा सजने वाला है इस वज़े से, तो ये वाला जा रहा है कि 36 गड़ ले जाया जा सकता है, इन विधायकों को जब तैक की सरकार बना नहीं लेती है कॉंग्रेस, तो अच्छा हो कार्च, अगर ये बात सही है, त ये तब है जब इंबैलेंस थोड़ा सा हो, शायद अधर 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 हलका फूलका कुछ इदर अधर का हो, तो क्या लग रहा है आपको, कुछ कॉंग्रेस को ये लग रहा है कि कहीं चीज़ां फसी हो सकती है अभी भी, बल्कुर रानिल जी शक यही है कि भाजपा कुछ भ अधर ये कि भाजपावाले जो हो सकता है, एवियम के साथ छेट चाड करें, या छेट चाड की जा सकती है, तो इन सारी अशंकाओं को देखते हुए, कांग्रेस ने कई जगा जो है, आप देखेंगे के स्ट्रांग रूम जहां भी हैं, वहां अपने तंबू गार दिये है अब वहां उन्होंने डेरा डाला हुए, चो भी उसकंटे उसकी स्टांग रूम्स की जो है वह निगरानी की जा रही है, तो ये सारी शंकाओं और अशंकाओं इसलिए हैं, कि अगर कांग्रेस जीतती है, तो वह इस तरह से जीते के उसकी रहा में कोई किसी भी तरह का दिक पेशाली, जी इसे ऐसे भी देखा जा सकता है, कि देखें, विधायकों को बाहर ले जाने की जरूरत कब पढ़ सकती है, तब पढ़ सकती है, जब पूरे नंबर नहीं है, आपके पास है, आपको 35 चाहिए सरकार बनाने के लिए, लेकिन आप कहीं 30, 31 पे अटके हुए, है कि अगर 36 गड़ या प्रदेश से बाहर कॉंग्रेस के विजए विधायकों को ले जाने की सोची जा रही है, प्लैन है, A, B, C, D, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि कॉंग्रेस ऐसा लग रहा है, वरतवार में पी किसी भी परिद रिश्य को ऐसा नहीं है कि उसको वह ऐसे 35 पे है, और बात या जनता पार्टी, अगर माली जिए वो 35 है या उससे जाता है तो फिर यह जरूर थी नहीं बढ़ेगी, क्योंकि फिर तो उनकी सरकार वैसे रिपीट कर जाएगे, ये स्थिति का पैदा होती है, वकार्चे जब निर्दलिया, निर्दलिया में थाया कु तो इस्थितियां उस तरह की है, अचा हुमकार जी अगर ऐसा है, तो क्या लगता है आपको कि कुछ स्थानों पर निर्दलिया विधाय जो प्रतियाशी है, जो निर्दलिया उतरे हैं, अपनी पार्टीों के अगेस्ट उतरे हैं, या फिर वैसे ही उतराए होंगे कहीं, क् कि स्थिति में देख रहे हैं कॉंग्रेस को अगर ये ऐसा है मालिचे तो फिर तो ये बड़ी ख़बर है बड़ी ख़बर है मतलब देखिए अभी तक तो सब यही बोल रहे हैं ना जी कि जो भी निर्दलिय खड़ा है वो अपनी पार्टी को साथ सामने आते हैं मजबूत होकर उबरते हैं जीत जाते हैं तो ये दोनों कांगर्रेस और भाजपा के लिए जो आनक का तारा बन जाएंगे और दोनी पार्टी चाहेंगी की जिस भी पार्टी को उनकी जुरस पड़ेगी तो बहां इनको लिए जा सकता है और पहले जैसे आपने जिगर किया कांग्रिस तो निर्दलियों के संपर्क में पहले से ही है और चाहे वो निर्दलिये कांग्रिस के हूँ या फिर भाजबा के हूँ तो दोनों ही पार्टियों के जो है उन निर्दलियों से एक संपर्क साधा जा रहा है और अगर इस बाद ही इस्तेती जो है वो स्पस्ट्रों ये किन किन सीटों पर निर्दली जो है वो बड़ी चर्चा में रहें आवकारजी आव हमारे दर्शकों को बताईए सरा देखिए सबसे पहले तो मैं बिलासपुर सदर की बात करूं तो बिलासपुर सदर मैं भाजपा कही वरिस्ट पर अगर हम अगर हमीरपुर की बात करें तो हमीरपुर की जो बड़सर विधान सबक्षेतर है बहाँ संजीब शर्मा है तो संजीब शर्मा भी एक अच्छा होल्ड रखते हैं इसी तरह संदर नगर देखा जाए या फिर मनाली में हम देखें तो यहां कुछ ऐसे गिनी च विधान सबक्षेतर हैं जहां निर्दलियों का अपना जनाधार है और वो एक अच्छी टकर जो है वो पार्टी परतियाशन को देने की अस्तिती में दिख रहे हैं अभी तो चुनाव के बाद ही पता चलेगा निर्दलियों कितना दम दिखा बाते हैं लेकिन आपने कुछ जोड़ लगाया बंजार में बहुत जोड़ निर्दलियों प्रतियाश जो उमीदवार उतर है वहां पर उसने लगाया या आप कागड़ा में भी एक अधिया दो सीटें आप देख लिजिए ना आप चाहे वो फाथेपुर की बात कर लिजिए या फिर आप कर लिजिए ज है अधियोग में या बाकी और जगा शिबला में भी तो अगर कॉंग्रेस ऐसा सोच रही है तो ऐसा सोच में मैं कोई मतब ही जो हमारी एक्सपर से बात हुई है यह को बुरी बात तो है नहीं क्यों सरकार बना नहीं है अगर मांदिए जरूरत परती है अगर वैसी बात को ही नहीं तो अरजस्ट हो तभी तो अपने खिशितर के लोगों को जीतने के बाद कुछ दे पाएंगे यही बात है न जी आचा अउगार जी यह तो चलिए हमने चर्चा की कि सरकार कैसे कैसे बन सकते हैं हिमाचर में लेकिन भाजपा के वरिश्ट नेता है जी शांता कु है उकार्ची जिन अब इस तार से बताए हमारे दर्शकों को कि उन्होंने क्या कहा क्योंकि लोग जब हमारी बात हुई में इस कारेकरम से पहले कुछ हमने आम पब्लिक से भी बात करने चाहिए एक्सपर्ट से वो उससे काफी सहमत नजर आ रहे हैं जी बिलकुल अनियर ज हमाचल के संदर्ब में देखा जाए तो बड़ा देर से बियान दिया हुए पर बियान बहुत गरतलब है उन्होंने कहा है कि लोक तंत्र नहीं हो रहा है यहां चुनाब तंत्र हो रहा है तो उन्होंने उधान दिया कि हमाचल के संदर्ब में देखा जाए तो इस चुनाब गई पन्सो करूरूल रुपे खरच कर दिये गए तो पन्सो करूरूर रुपे खरच करने की जरूरत नहीं थी चुनाब लड़ा जाए तो चुनाब को इतना महेंगा नहीं किया जाना चाहिए और देश की स्थितीच का ध्यान रखके ही चुनाफ लड़े जाने चाहिए तो इनका ये जो चुनाफ से संबनदी तेया लोगतन्तर के संबनदी वियान है इस वियान के कई तरह की कुरियाएं और परतिक्रियां देखने को मिली है कुछ लोगों ने इस बियान का स्वागत भी किया है और कुछ ने ये कहा कि अगर शांता जी चुनाब से पहले ही ये बियान दे देते तो शायद सत्वा पक्ष और भी पक्ष को एक सकारात्मक संदेश जो था वो जा सकता था चीब मैं इसमें जोडने चाहूंगा कारचीब देखिए जो शांता कुमार जी ने आज कहा उन्होंने एक तरफ तो खर्चे की बात कही और दूसरी तरफ ये कहा कि हम जो भी चाहे राज़े में कोई भी नेता है कोई भी पार्टी हमेशा चुनावी मोड में रहेंगे पांच साथ या दस राज्यों में वहाँ पे चुनाव होने हैं उन्होंने कहा कि दो राज्यों की वज़ा से ही देश में इतना सारा सबकुछ रुकसा गया है तो दस राज्यों पे चुनाव होंगे तो क्या होगा और पूरा साल चले रहेंगे और उसके बाद फिर साथ राज्यों चुनाव है शानता, कुमार जी का ये कहना है कि हम हमेशा चुनावी मोड में रह रहे हैं हम कौन जिनों ने काम करना है, नेताओं ने क्यों कि एक से वो उनको फुरस्त मिले हैं उनको अगले राज्य जिसलिंग एक सामने एक परगेट पड़ा होता है, तो काम कौन करेगा, कब करेगा, यह बहुत बड़ी बात कहीं होने, 1967 तक उन्होंने कहा कि सभी चुनाव जो होते थे, देश में, पूरे देश में, वो एक साथ होते थे, चाहे वो आपके पंचायत के हैं, आपके बीडी सी के एलक्शन्स हैं, आप के प्रधान, चलिए पंचायत, उसी में आगे जिला बरिशद के हैं, आपके विजहान सावा के हैं, या फिर आपके लोग सावा के लक्शन हैं, हमेशा एक साथ होते थे, पांच बोक्सिस रखे जाते थे तब, पांच ये छे, शायद पांच ही होते होंगे, एक साथ चुन बनाई जाए, एक राय बनाई जाए, और फिर ये सभी चुनाव, वही व्यवस्ता जो 1967 तक चलती थी है मारे देश में, सभीधान दिवस भी है वैसे, आप भी ध्यान रखें, सभीधान में ऐसी व्यवस्ता की जाए, कि वही सारे चुनाव एक साथ हों, कभी ये ऐसा नहों किये, और उसके लिए तीर महीने फिक्स किये जाए, कि देश में पांट साल बाद इन तीर महीनों में सारे चुनावी करते होंगे, तब आप वो डाली, अच्छा वाबस में विस्तितियां ये हो जाती है, कि मान लिजिए कि किसी सरकार को, या कोई उमीदवार कही उपचु टाइब के लिए, उसके अतरिक तो और क्या कहा उनना जी, मान लिजिए कहीं सरकार गिर जाती है, अल्पमत में आ जाती है, तो अल्पमत से पहले दूसरी पारटी को भी कहा जा सकता है, क्या बहुमत साबत कीचे पहले अपना, यहां बहुमत में है, फिर भी, अगर मान लि बीस दिसंबर को माली जी रष्टपती का चुनाफ होना है तो होना है और जैनुरी मुने शपत लेने चार साल बाद तो उसी डेट को लेनी है जैसे मंगलवार वो शायद सैकेंड मंगलवार होता है जो भी है तो वहां देन डिसाइड है और दिखिए वहां पे कभी परिशान यह जो दिक्कत है अमरीका के जो व्यवस्ता रष्टपती प्रणाली उसमें नहीं आती है लेकिन संसद्य प्रणाली की एक खामी है बड़ी है कि यहां पर आपको बार बार चुनाव करवाने की ज़रूरत महसूस होते हैं अगर हमने यहीं प्रणाली चलानी है जाहिर हमार पांसो क्रोड़ लगा जाएंगे या कुछ और भी कुछ ऐसी व्यवस्ता होते है माले यहां पर किसी आदमी को ऐसी पोजिशन दी जाती है जो अभी चुना हुआ नहीं है तो शे महीने में एक और मौका जाएगा कि चुनाव करवाई या इस तरह से बहुत सारी व्यवस्त है आम आदमी का कामदाव तो शांतकुमार जी नाची समविधान दिवस्त के दिनिये मसला उठाया है जिस पर सभी को ध्यान देने की जरूरत है अगर ऐसा सही लगता है तो सभी इसके पक्षमे आवाज उठा भी सकते हैं सही मात्यमों से